बिहर में 2020 में विधान सभा चुनाव में मुख्य मंत्री के चेहरे को लेकर उपेंद्र कुश्वा के दावे को जेडियू ने सिरे से खारिच कर दिया है जेडियू परवक्ता आजे आलोक ने कहा कि सियम की कुरसी कोई रजगुला या मीट भात नहीं है जिसे 15 साल खाने के बाद मन भर जाए आलोक ने कहा कि जिम्यदारी है जिसे नितीश कुमार निभा रहे हैं उन्होंने कहा कि नितीश कुमार को जनता ने CM बनाया है और जब तक जनता चाहेगी तब तक वे मुख्यमंत्री बने रहेंगे नितीश कुमार जब तक शक्षम रहेंगे शारीरिक रूप से मांसिक रूप से नितीश कुमार का जीवन जनता की सेवा में ही बितेगा और कोई और तय नहीं कर सकता है कि नितिश कुमार मुख्यमंतरी कर तक रहेंगे सिवाए जनता के ज्नता जिस दिन समझ लेगी कि नितिश कुमार अक्षब हो गया वे उस दिन नितिश कुमार कुर्सी को छोड़ देगा और नितिश कुमार को पूर्सी से कभी प्यार नहीं ला carrying अनего दिखा दिए इसलिए ये कहना नितिश कुमार के बारे में कि वो त्रिफ्थ हो गए है ये कहीं ना कहीं से हमें नहीं लगता है मुझे नहीं लगता है कि सही कुश्वा ने दावा किया था कि खुद नितीश कुमार ने उनसे ही कहा था कि वे अगली बार मुख्यमंतरी नहीं बनना चाहते हैं लेकिन जिस तरह से जेडिव के तेज तर्रार प्रवक्ता अजयालोक ने कुश्वा के दावे को खारिच किया है इसे सवाल सियासी गल्यारे में जोर पकड़ने लगा है कि कहीं उपेंद्र कुश्वा नितीश कुमार के बजाए अपने मन की बात तो नहीं कर रहे है पंजाब केसरी टीवी के लिए रहतास से रंजन सिंग की रिपोर्ट